अच्छा, झारखंड की राजनीति में अगर मुख्यमंत्री अगर कोई महतो कास्ट से आए तो आप लोग ये बर्दाश्त करेंगे?
बिल्कुल नहीं।
It is no,
It is no.
it is no.
मुख्यमंत्री, आदिवासी मुख्यमंत्री Hemant Soren का जो प्रेस सलाहकार वो दूसरे कास्ट का है, वो आदिवासी नहीं है। Hemant Soren का जो विधायक प्रतिनिधि है पंकज मिश्रा, वो आदिवासी नहीं है। तो इसको आप लोग स्वीकार करते हैं, लेकिन एक नॉन ट्राइबल चीफ मिनिस्टर को स्वीकार नहीं करते हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
क्यों? क्यों?
देखिए देखिए
इसके पीछे वजह क्या है? लोग कह रहे हैं कि आप लोग इसलिए रघुवर दास से खफा हो जाते हैं क्योंकि आप लोग को लगता था कि इस राज्य में हमेशा एक ट्राइबल मुख्यमंत्री होना चाहिए।
बिल्कुल।
हैं? इस वजह से ही आप लोग खफा थे।
देखो जिस बिल्कुल, देखिए आपका घर में आदिवासी जिस घर में है बेटा है, उस घर में दूसरों को हम महतो को लेके उसको मालिक बना देंगे तो कैसे होगा?
हम्म। अगर किसी दूसरे व्यक्ति को अपने ही पार्टी से अगर Hemant Soren उत्तराधिकार बना के जाते तो आप उसको स्वीकार करते कि नहीं?
Hemant Soren के प्रतिनिधि से फिर भी नहीं स्वीकार करेंगे हम लोग।
लेकिन आप Hemant Soren का विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को कैसे स्वीकार कर लेते हैं?
नहीं, विधायक की बात अलग है, लेकिन सरकार की बात प्रतिनिधि हो सकता है, लेकिन सरकार के लिए हम मुख्यमंत्री के लिए नहीं चाहते हैं।
वो, वो प्रतिनिधि हो सकता है, मुख्यमंत्री तो नहीं ना।
लेकिन Hemant Soren के प्रेस सलाहकार पिंटू को कैसे आप स्वीकार कर लेते हैं? पर कोई ये भी तो कह सकता है आदिवासी कि नहीं यार, मेरा आदिवासी नेता तो बीजेपी में भी है, अर्जुन मुंडा है, बाबूलाल मरांडी हैं, कोचे मुंडा हैं, नीलकंठ सिंह मुंडा हैं।
वो बिका हुआ आदमी है, आपको हम खुद बोल रहे हैं ना।
आदिवासी के जो अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को बैठा है ना, वो आदिवासी वोट बैंक के लिए बैठा है, वो अपने काम के लिए नहीं, आदिवासी काम के लिए। आदिवासी का एक भी राष्ट्रपति जी ने काम किया है? कुछ काम नहीं किया, बस बस उसको एक फोटो के रूप में रखा है दिल्ली में। देखिए बाबूलाल मरांडी जी वो, वो भी सत्ता के लालच में अभी Hemant Soren के एक दिन भी अच्छा ट्वीट किया, एक दिन भी ट्वीट किया, निशिका दुबे है एक संसद, एक दिन भी अच्छा ट्वीट किया। बाबूलाल मरांडी हर दिन उसका बुराई बुराई बोलते रहते हैं।
जो राष्ट्रपति जो है ना द्रौपदी मूर्ति के जैसा मतलब उसको रखा गया है। आज तक उसको राम मंदिर में या तो किसी भी मंदिर में घुसा घुसने के लिए उसको इजाज़त दे दिया है, उसको बैरियर लगा देता है, समझे ना आप।
इस वक्त हम झारखंड की राजधानी रांची से करीब 120 किलोमीटर दूर Ichagarh विधानसभा में प्रवेश कर रहे हैं। रांची लोकसभा के छह विधानसभाओं में Ichagarh विधानसभा भी है। यहाँ के रिपोर्ट्स बताते हैं कि लगभग 30 फीसद यहाँ की आबादी यानी Ichagarh की आबादी आदिवासियों की है। एक ऐसे वक्त में जब झारखंड का वर्तमान सत्तारूढ़ दल मसलन झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस ये दावा करते हों कि आदिवासी उनके सबसे मजबूत स्तंभकार हैं, और एक ऐसे वक्त में जब खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो बीजेपी के बड़े चेहरे, निर्णायक चेहरे हैं, और वे जब द्रौपदी मुर्मू के मातहत आदिवासियों को अपना हितैषी बताते हों, और जब प्रदेश झारखंड में बीजेपी के तमाम बड़े कद्दावर नेता मसलन कोचे मुंडा, अर्जुन मुंडा, नीलकंठ सिंह मुंडा और बाबूलाल मरांडी सरीखे आदिवासी नेता जब ये कहते हों कि आदिवासियों के वोट पर सबसे पहले हमारा दावा है और ये वादा है कि वे हमें वोट देंगे, तब हम Ichagarh विधानसभा में प्रवेश कर यहाँ के आदिवासी समाज से बातचीत करने की कोशिश करेंगे और ये उनसे जानना चाहेंगे कि क्या वाकई आदिवासियों के लिए जो झारखंड मुक्ति मोर्चा थी उनके विकल्प में अब भारतीय जनता पार्टी ने जगह बनाई है, या फिर भाजपा से रुष्ट होकर क्या आदिवासी समाज अब जेएमएम की तरफ रुख करने जा रहा है। इन्हीं तमाम सवालों के साथ आज चलिए The Fourth Pillar की जनमत यात्रा Ichagarh में। नमस्कार, The Fourth Pillar की जनमत यात्रा देख रहे हैं आप। इस वक्त हम Ichagarh के सालबनी में हैं। ये पूरा जो गांव है, इस गांव की लगभग आबादी पाँच सौ के आसपास है, लगभग पाँच से छः सौ के आसपास होगी ना भैया?
ठीक हाँ, ठीक है।
और यहाँ ज़्यादातर लोग जो हैं वो आदिवासी समाज से आते हैं, आदिवासी समाज से आते हैं।
हाँ, आदिवासी आदिवासी।
आप सब जानते हैं कि Ichagarh का जो कंपोजिशन है, या यूँ कहें कि इसकी जो आबादी है, इसमें लगभग उनतीस फीसदी आबादी, लगभग उनतीस से तीस फीसदी आबादी आदिवासियों की है। इस बिना पर हम ये बातचीत आदिवासी समाज में और आदिवासी गांव में करने के लिए, लोगों से जानने के लिए आए हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren की गिरफ्तारी के बाद क्या आदिवासी जो हैं वो Hemant Soren की जो पार्टी है झारखंड मुक्ति मोर्चा, उस पर ही उम्मीद लगाकर बैठे हैं, या फिर उन्होंने एक नए विकल्प के तौर पर दूसरी पार्टियों को भी अख्तियार करना शुरू कर दिया है। हम इस बाबत भी ये बातचीत करने के लिए आए हैं कि जब बीजेपी लगातार ये बार-बार कहती है कि हमने द्रौपदी मुर्मू के मातहत आदिवासियों को सबसे बड़ा पहचान दिया, उन्हें राष्ट्रपति के पद पर ले गया, तब क्या वाकई जो ज़मीनी स्तर पर जो आदिवासी हैं, क्या वे तब भाजपा से खुद को एसोसिएट कर पाते हैं या नहीं, खुद को भाजपा से जोड़ पाते हैं या नहीं? इन्हीं तमाम मसलों को जानने समझने के लिए हम ज़मीनी स्तर पर जानेंगे सालबनी के आदिवासी लोगों से। सबसे पहले तो आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम है रंजीत किस्कू।
रंजीत किस्कू आपका नाम।
हाँ।
क्या करते हैं रंजीत जी आप?
हम देखिए इस क्षेत्र के हम किसान मित्र हैं, हम खुद आपको हम पता दे रहे हैं।
हम्म।
हम किसानों के साथ हम काम करते हैं, किसान को खेती के माध्यम से हम बताते हैं कि हम लोग को कैसे कैसे खेती करना चाहिए या तो नहीं। उसके साथ साथ हम जेएमएम से हम जुड़े हैं।
आप जेएमएम से जुड़े हैं?
हाँ, झारखंड मुक्ति मोर्चा।
आप भी किसी पार्टी से जुड़े हुए हैं?
नहीं, हम किसी पार्टी से नहीं नहीं किसी पार्टी से नहीं है।
राजनीतिक पार्टी से आपका कोई? ठीक है, तो आप जेएमएम से जुड़े हुए हैं और आप जो है बगैर किसी पार्टी के हैं, सिर्फ आप वोट करते हैं पाँच साल।
नहीं किसी पार्टी बस बस बोल सकते हैं।
ठीक है, तो मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि Hemant Soren जो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री थे, वे जेल चले गए हैं, है ना? मामला क्या है, बाकी सब लोगों को पता है, आठ एकड़ की ज़मीन के मामले में और तथाकथित फर्जीवाड़े के आरोप में ईडी ने उनको गिरफ्तार किया है।
हाँ हाँ हाँ
उन पर अभी मामले चल रहे हैं, सुनवाई चल रही है कोर्ट में।
हाँ।
हम ये जानना आपसे चाहते हैं कि क्या Hemant Soren की गिरफ्तारी के बाद जेएमएम कमज़ोर हुई है? क्या उसका पकड़ ज़मीनी स्तर पर थोड़ा कमज़ोर हुआ है? और क्या उसका रिफ्लेक्शन, क्या उसका परिणाम उसके वोट बैंक पर आगामी लोकसभा चुनाव में या विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा?
देखिए, हम जो कह रहे हैं वो जो साजिश है, साजिश के तहत Hemant Soren को फंसाया गया है, है ना? और उसी के माध्यम से हम लोग का कहना है जमीनी पकड़ पर Hemant Soren को ही हम लोग मुख्यमंत्री मान रहे थे और उन्हीं को मुख्यमंत्री फिर मतलब हम लोग चाहेंगे। और अभी जो क्या बोलेंगे आपको, चंपा सोरेन है और अभी एमपी चुनाव जो है ना, सांसद है, लोकसभा का चुनाव है, उसमें उसका परिणाम बीजेपी को बुरी तरह से उसको हार मिलेगा।
चंपाई सोरेन, लोकसभा का चुनाव।
आपको हम सीधा बता रहे हैं,
आपको लग रहा है कि Hemant Soren की गिरफ्तारी का असर लोकसभा चुनाव पर रहेगा?
पूरा झारखंड में।
आपका आपने नाम अपना क्या बताया?
सुरेंद्र मुर्मू।
सुरेंद्र मुर्मू जी, हमको ये बताइए कि क्या आप इनके बात से इत्तेफाक रखते हैं कि Hemant Soren की गिरफ्तारी का असर लोकसभा चुनाव के वोट पर पड़ेगा, नतीजों पर पड़ेगा?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये तो बिल
क्यों आपको ऐसा लगता है कि इसका असर रहेगा चुनाव?
ये तो आदिवासी का जो आदिवासी का लोकप्रिय हम लोग को झारखंड का मुख्यमंत्री जो अपने आदिवासी के लिए बहुत कुछ काम करने की उम्मीद था और काम भी कर रहे थे। जैसे कि लॉकडाउन की बात करें तो लॉकडाउन में हवाई चप्पल वाले को भी हवाई जहाज में बैठाया, वो
हवाई जहाज में चढ़ा चला दिया।
हम्म
हम लोग भी देखे, आप लोग भी देखे।
हम्म
उसके बाद उसके बाद जो फूलो झानो स्मृति योजना जो चला रहा है उसमें भी काफ़ी छात्रों को लाभ मिल रहा है, पढ़ने वालों छात्रों के लिए।
हम्म
फिर और क्या क्या योजना है बहुत सारे, लेकिन अभी याद <laughs> कम आ रहा है, लेकिन ढेर सारे योजना है ऐसे बहुत कुछ।
हम्म।
पेंशन की बात करें तो राशन की बात करें,
तो आपकी पसंद की पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा है।
बिल्कुल है।
क्यों ऐसा है कि आदिवासी पारंपरिक तौर पर लगातार सिर्फ और सिर्फ जेएमएम को वोट करता रहा है, क्यों वो दूसरे विकल्प की तरफ नहीं जाना चाहता? उसकी मुख्य वजह क्या है?
मुख्य वजह सब देखिए, अभी रघुवर दास भी पाँच साल चलाया सरकार, हाँ, उसमें कितना आदिवासी को लाठी डंडा से पीटा गया रांची में, जो पारा शिक्षक को जो अपने हक के लिए लड़ रहे थे, महिला आंगनबाड़ी सेविका उन लोग को भी मारा गया।
ठीक बात। हम्म हम्म हम्म
तो इसके चलते जो गैर आदिवासी मुख्यमंत्री हैं बैठता है तो कोई आदिवासी आदिवासी का कोई सुनता ही नहीं है, अपना राज चलाता है।
हम्म। ये स्थिति तब होती है जब आदिवासियों का दूसरी सबसे बड़ी आबादी इस राज्य में है, मतलब सेकंड लार्जेस्ट ट्राइबल स्टेट है झारखंड।
जी हाँ हाँ झारखंड,
तो अ, आपको लगता है कि इस झारखंड को कोई अगर चला सकता है तो सिर्फ और सिर्फ जेएमएम ही चला सकती है और उसमें आदिवासी मुख्यमंत्री ही चला सकते
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जेएमएम जिसे हम लोग का Hemant Soren उम्मीद किए थे, लेकिन उसको तो फंसा दिया, जिसे आठ एकड़ का जमीन के मामला, छोटा सा मामला के इसे तो आदि बीजेपी के लिए तो बहुत बड़ा घोटाला है।
हैं? हम्म हम्म
बीजेपी उसका राज में जो उसका राज में देखिए अभी छत्तीसगढ़ में राज किया, उसमें जंगल सबको सब काट के ख़त्म कर दे रहा है।
हम्म हम्म
जैसे आदिवासी को लालच के ऐसे ऐसे काम कर काम करेंगे बोल के वोट उन लोग को लिया और अभी पूरा जंगल ही साफ कर दे रहा है।
हम्म
हसदेव जंगल जब अभी प्रत्येक News में दे ही रहे हैं।
हम्म।
और जैसे झारखंड की बात करें तो Hemant Soren जो काम कर रहा है, युवा मुख्यमंत्री है, युवा लोग का सोच आगे बढ़ने के लिए, इसी के अंदाज में।
हम्म। तो अच्छा ये बताइए, आप लोग बात करते हैं कि हम आदिवासियों का प्रतिनिधित्व जो है वो पार्टी में बहुत अच्छा है, जेएमएम में बहुत अच्छा है, पर कोई ये भी तो कह सकता है आदिवासी कि नहीं यार, मेरा आदिवासी नेता तो बीजेपी में भी है, अर्जुन मुंडा हैं, बाबूलाल मरांडी हैं, कोचे मुंडा हैं, नीलकंठ सिंह मुंडा हैं।
वो बिका हुआ आदमी है, आपको हम खुद बोल रहे हैं ना। जैसे कि बाबूलाल मरांडी जो है ना, वो जे मतलब क्या बोले, झारखंड विकास मोर्चा बना क्यों, बनाने का उसका मकसद क्या था?
हम्म। जेबीएम। हम्म।
जब को उसको मुख्यमंत्री से यहाँ से जब उसको निकाल दिया गया है ना, अर्जुन मुंडा को बना, वो लोग तो चापलूसी करता है दुनिया के लिए।
हम्म।
आपको पता है इस दुनिया में ये पृथ्वी को कोई नहीं बनाया है, आपको पता है। जो बनाया है ये प्राकृतिक ने बनाया है, और इसमें इतना राजनीति होता है कि हम लोग प्राकृतिक से हम लोग जुड़े हुए हैं और प्रकृति को हम बचाने का हम लोग काम करते हैं, आपको पता है।
हम्म। हम्म।
तो इस प्रकृति को बचाने के लिए ये राजनीति की बात तो उन लोग को सिर्फ यहाँ अडानी अंबानी से बात करता है इस क्षेत्र को बर्बाद करने के लिए, सीधी सीधी बात है। इसलिए यहाँ इतना बड़ा डैम बनाया।
अगर नरेंद्र मोदी अगर ये कहते हैं कि मैं आदिवासियों के लिए काम कर रहा हूँ, अगर वो एक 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 महिला को इस देश का राष्ट्रपति बनवाते हैं, उन, उनमें उनकी सक्रियता होती है, द्रौपदी मुर्मू, अ, दुर्म-, अ, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति के पद तक ले जाते हैं, और इसके बाद वो सार्वजनिक मंच से कहते हैं कि मैं बहुत बड़ा हितैषी हूँ आदिवासी समाज का, इसके बावजूद क्या वाकई आदिवासी बीजेपी के साथ नहीं जुड़ता?
और उसको राम मंदिर में मतलब उसको आप घुसने नहीं दीजिए, है ना।
नहीं, बिल्कुल आदिवासी के जो अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को बैठा है ना, वो आदिवासी वोट बैंक के लिए बैठा है, वो अपने काम के लिए नहीं, आदिवासी काम के लिए। आदिवासी का एक भी राष्ट्रपति जी ने काम किया है? कुछ काम नहीं किया, बस बस उसको एक फोटो के रूप में रखा है दिल्ली में राष्ट्रपति में, उसको वोट बैंक के जैसे झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, बंगाल हो गया, ये फिर छत्तीसगढ़ और भी राज्य है, तो उसमें क्या है आदिवासी का राष्ट्रपति बना दिया तो बाकी लोग को लोकप्रिय होगा कि आदिवासी लोग को आगे बढ़ा रहे हैं।
हम्म। हम्म। आप ये कह रहे हैं कि प्रतीकात्मक तौर पर यह राजनीति हो रही है कि एक प्रतीक के तौर पर कि हमने एक आदिवासी को राज्यपाल या राष्ट्रपति बना दिया तो उस अनुसार जो है वो आदिवासी समाज हमसे जुड़ जाएगा, इस, इस तरह की बात आप।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बना दिया। बे हाँ, इस तरह की बात है बिल्कुल। देखिए बाबूलाल मरांडी जी वो वो भी सत्ता के लालच में अभी Hemant Soren के एक दिन भी अच्छा ट्वीट किया, एक दिन भी ट्वीट किया, निशिका दुबे है एक
बीजेपी में घुस गया है।
हम्म।
संसद, एक दिन भी अच्छा ट्वीट किया बाबूलाल मरांडी, हर दिन उसका बुराई बुराई बोलते रहते हैं बाबूलाल मरांडी जी। और आज देखिए पहले उसका झारखंड विकास मोर्चा पार्टी था, आज बीजेपी में चला गया। वो पहले था बीजेपी में, फिर दो पार्टी।
उसका दो पार्टी थे, प्रदीप यादव और बंधु तिर्की। वो
की
हम्म।
क्यों मतलब दूसरा जगह कांग्रेस में क्यों गया?
ईडी ईडी जो ना है ना
प्रदीप यादव और बंधु तिर्की।
बंधु तिर्की आपको पता है?
हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल पता है।
हाँ तो इसीलिए मेरा कहने का वो तो जो राष्ट्रपति जो है ना द्रौपदी मूर्ति के जैसा मतलब उसको रखा गया है।
रखा है
आज तक उसको राम मंदिर में या तो किसी भी मंदिर में घुसा घुसने के लिए उसको इजाज़त दे दिया है, उसको बैरियर लगा देता है, समझे ना आप?
अब
तो ये आप ये कह रहे हैं कि आदिवासी होने के बाद, आदिवासी होने के चलते ही द्रौपदी मुर्मू को राम मंदिर नहीं ले जाया गया, आप ये कह रहे हैं?
बिल्कुल।
हाँ?
आदिवासी को उतना वैल्यू नहीं देता है जितना वैल्यू होना चाहिए। संविधान में उतना नहीं लिखा है कि किसी को इसको वैल्यू ज़्यादा दे उसको समान।
आरएसएस को दे दिया जाता है।
पहला नागरिक है भारत के राष्ट्रीय राष्ट्रपति जी, तो उसको तो सम्मान चाहिए, देना चाहिए।
हम्म।
राम मंदिर में उद्घाटन में भी नहीं आए, उसको नेता दिया, मतलब अपना पहचान के लिए कि आदिवासी को भी एक नेता भेजा है राष्ट्रपति जी को भी।
हम्म।
वो खुद से नहीं आया है, कुछ प्रॉब्लम अपना काम के चलते ऐसे बहाना करके, लेकिन राष्ट्रपति जी खुद ही नहीं आ जाना चाहते, क्योंकि हमको वहाँ जाएंगे तो बाल हो जाएगा, ब्राह्मण समाज आएगा, कुछ बड़े धर्म के लोग आएगा, अरे ये जंगल के रहने वाली आज राम मंदिर में आई है, हम लोग को जहाँ आएंगे तो
हम्म। हम्म।
जैसा कुछ ये करेगा।
वो पवित्र हो जाएगा।
तो मेरा अब एक आखिरी सवाल है कि बीते पाँच साल में और जब तक लगभग लगभग पाँच साल पूरा होने जा रहा है Hemant Soren का और चंपाई सोरेन सरकार का, है ना, दो मुख्यमंत्री इस टर्म में आए हैं, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आप लोगों का कितना विकास हो पाया?
हाँ।
जब आप चाह रहे थे कि जेएमएम सत्ता में आए तो जेएमएम सत्ता में आई, आप चाह रहे थे कि आपके युवा मुख्यमंत्री Hemant Soren बने तो Hemant Soren मुख्यमंत्री बने, आप चाह रहे थे कि एक आदिवासी इस राज्य का मुख्यमंत्री बने तो Hemant Soren के जाने के बाद चंपाई सोरेन मुख्यमंत्री बने। मेरा स्पष्ट सवाल है कि इन पांच वर्षों में आदिवासी समाज क्या वाकई मुख्य धारा से जुड़ पाया है? क्या उनकी समस्याओं का निदान इस सरकार में हो पाया है? और क्या आप उन विकास से खुद को संतुष्ट कर पाते हैं कि नहीं ठीक काम हुआ है?
बिल्कुल हुआ नहीं, काम तो हुआ है, लेकिन उसको काम करने ही नहीं दिया। काम करने का कोशिश करते तो कुछ ईडी लगातार उसका तो दो साल के बाद, पहले 2019 में सरकार बनाया अपना गठबंधन सरकार, उस समय अपना एक साल भी हुआ कि नहीं विधायक इधर उधर होने लगा।
D C D C B I
अपना सरकार बचाते बचाते फिर चार साल तक अपना काम कार्यकाल पूरा पाँच साल तो नहीं कर पाया, लेकिन चार साल तो काम किया, उसके बाद तो जेल जाना ही पड़ा आखिरी तो।
तो आपको भी लग रहा है कि काम नहीं कर पाए ईडी की वजह से?
नहीं, बहुत बहुत ज़्यादा काम किए हैं हम, आपको हम खुद बता रहे हैं।
आप तो पार्टी के नेता हैं तो आप बताएंगे।
हम हम जो बोल रहे हैं ना, देखिए इस क्षेत्र में Hemant Soren जितना काम किया है ना, बीजेपी आज 18 साल था वो कुछ नहीं किया।
हम्म।
देखिए सबसे पहले आपको हम बता दे रहे हैं कि इस क्षेत्र में जैसे कि शिक्षा के दौर पर है ना, दिल्ली के तौर पर इस क्षेत्र में शिक्षा का वो मतलब विकास करना चाहता था, इसीलिए सावित्री बाई फुले योजना किशोरों के लिए एक तो योजना लाया था है।
हम्म।
अभी पचास साल जो वृद्धा पेंशन था ना, उसको भी ये कर रहा है ना।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद जितना भी जितना भी था इस
मोबाइल बंद कर लीजिए, रिंगटोन बंद कर लीजिए। हम्म।
जितना भी था ना
हम्म।
दुनिया में पेंशन वाला को सबको अच्छा खासा पेंशन मिल रहा है ना।
हम्म। पेंशन मिल रहा था। आप पाँच साल पहले क्या कर रहे थे, क्या थे आप?
पाँच साल पहले नहीं, पाँच साल पहले तो हम पढ़ाई कर रहे थे, अभी तो छोड़ दिए हैं।
हाँ, और अभी क्या कर रहे हैं? तो अभी क्या कर रहे हैं आप?
अभी बस कंपनी में जॉब करते हैं कहीं, ये टाटा साइड में गम्हरिया।
कहाँ जॉब करते हैं? गमरिया में।
हपे हपे दो मिनट हपे पत्रकार से बात हुई चुपचाप
हाँ, अभी छोड़ दिए हाँ, तो गांव के अभी गांव में भी काम है इसी किसान खेती के लिए, तो पैसा होता है, कमाई भी होता है, ठीक है, इसलिए अभी नहीं गए हैं।
हम्म। तो अच्छा, आदिवासी समाज में ही कोई ऐसा तबका भी है आदिवासियों का जो कहता है कि नहीं हम जेएमएम के साथ नहीं, हम अब बीजेपी के साथ जाएंगे? जब जेएमएम की सरकार को काम करने अगर आप लोग को लगता है कि बीजेपी दे ही नहीं रही है तो हम काम करने वाला ही सरकार ही ले आएंगे, हम बीजेपी को ही ले आएंगे, क्या दिक्कत?
उसमें तो सब खत्म ही कर देगा बीजेपी,
हेलो हपे
हम्म।
बाकी जो बचा है वो भी तो खत्म ही कर देगा बीजेपी।
हाँ हपे दो मिनट में पत्रकार से बात है।
दिल्ली से यहाँ रिमोट चलेगा फिर। यहाँ का झारखंड का मुख्यमंत्री अबुल बाबूलाल जी चाह पब्लिक बेवकूफ़ बना रहा है पब्लिक को जो
शटर नहीं शटर नहीं
हम्म।
हम काम करेंगे, उसका कार्यकाल में भी देखिए, और उसके बाद मुख्य रघुवर दास जी का भी कार्यकाल में देखिए, रघुवर दास का जी तो पूरा बेकार ही काम,
हम्म। कोई काम नहीं हुआ रघुवर दास के कार्यकाल में।
काम हुआ थोड़ा बहुत विकास के काम हुआ, स्कूल सबको विराज कर दिया, रोजगार बेरोजगार कर दिया।
स्कूल सबको विलय कर दिया, झूठ मूठ आप कैसे बात करते हैं।
लोग कह रहे हैं कि आप लोग इसलिए रघुवर दास से खफा हो जाते हैं क्योंकि आप लोग को लगता था कि इस राज्य में हमेशा एक ट्राइबल मुख्यमंत्री होना चाहिए, हैं?
बिल्कुल, देखो जिस बिल्कुल देखिए, आपका घर में आदिवासी जिस घर में है बेटा है, उस घर में दूसरों को हम महतो को लेके उसको मालिक बना देंगे तो कैसे होगा?
इस वजह से ही आप लोग खफा थे। हम्म। हम्म।
हम्म? तो
तो आपको अच्छा, झारखंड की राजनीति में अगर मुख्यमंत्री अगर कोई महतो कास्ट से आए तो आप लोग ये बर्दाश्त करेंगे?
हाँ, बिल्कुल नहीं, नहीं,
It is no,
It is no,
it is no.
ये संभव नहीं होगा।
नहीं
नहीं होगा, नहीं, बिल्कुल नहीं होगा।
हाँ? अगर चंपाई सोरेन की जगह अगर किसी दूसरे व्यक्ति को अपने ही पार्टी से अगर Hemant Soren उत्तराधिकार बना के जाते तो आप उसको स्वीकार करते कि नहीं?
Hemant Soren के प्रतिनिधि से फिर भी नहीं स्वीकार करेंगे हम लोग।
लेकिन आप Hemant Soren का विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को कैसे स्वीकार कर लेते हैं?
नहीं, विधायक की बात अलग है, लेकिन सरकार के बाद
वो वो प्रतिनिधि हो सकता है,
हाँ।
प्रतिनिधि हो सकता है, लेकिन सरकार के लिए हम मुख्यमंत्री के लिए नहीं चाहते हैं।
लेकिन मुख्यमंत्री तो नहीं ना है।
लेकिन Hemant Soren के प्रेस सलाहकार पिंटू को कैसे आप स्वीकार कर लेते हैं?
और, और सुधीर चौधरी का आप बात नहीं कर रहे हैं जो, हाँ?
हम्म?
नहीं,
जो
नहीं नहीं, एक मिनट।
हाँ,
नरेंद्र मोदी का जो सुधीर चौधरी जो आप जंगल में रहते थे, आप जंगल में रहिए, उसके लिए आप कुछ नहीं बात कर रहे हैं मतलब?
हम्म। नहीं नहीं, मेरा मेरा सवाल ये है कि आप नहीं नहीं, हम ये कह रहे हैं कि आप अगर एक आप आप चाहते हैं कि एक आदिवासी मुख्यमंत्री बने,
नहीं नहीं, वैसा भी आपको बात करना चाहिए।
जी हाँ हम्म
है ना? आप ये चाहते हैं। हम ये कह रहे हैं तो फिर ये ये आदिवासी समाज ये कैसे बर्दाश्त करता है या क्या वजह होती है ये बर्दाश्त करने की कि मुख्यमंत्री, आदिवासी मुख्यमंत्री Hemant Soren का जो प्रेस सलाहकार वो दूसरे कास्ट का है, वो आदिवासी नहीं है।
हम्म।
Hemant Soren का जो विधायक प्रतिनिधि है पंकज मिश्रा, वो आदिवासी नहीं है। तो इसको आप लोग स्वीकार करते हैं लेकिन एक नॉन ट्राइबल चीफ मिनिस्टर को स्वीकार नहीं करते हैं, क्यों?
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं।
क्यों?
देखिए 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 सरकार के लिए तो झारखंड के मालिक है मुख्यमंत्री सीएम चीफ मिनिस्टर।
इसके पीछे वजह क्या है? हाँ। हम्म।
तो देखिए चीफ मिनिस्टर जो सलाहकार अलग अलग होते हैं ठीक है लेकिन मुख्यमंत्री भी अपने भी विचार करते हैं ना।
हम्म। हम्म।
सलाहकार हम आपको गलत सलाह देंगे तो मुख्यमंत्री अपना गलत सलाह कुछ अपना तो नहीं करेंगे।
हम्म। सोच समझ के लेंगे।
सोच समझ के करेगा। लेकिन पार्टी के तो देख अलग अलग क्षेत्रों है जैसे कि जनरल क्षेत्र में वो तो अलग ही विधायक वहाँ से आएंगे।
हम्म। हम्म।
फिर अपना
कल्पना सोरेन में भविष्य नजर आता है आपको? राजनीतिक भविष्य नजर आता है कल्पना सोरेन में? आगे पार्टी को लेके आगे जा सकती हैं?
हो सकता नहीं नहीं हो सकता है हो सकता है उस चीज़ को भी हम बता रहे हैं आपको।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस चीज़ को आप गौर कीजिएगा कि दुनिया में सिर्फ बड़े आदमी ही बड़ा आदमी बन सकता है, लेकिन गरीब के लिए कोई नहीं सोचता है।
ये आप अपनी पार्टी के लिए भी बोल रहे हैं।
मेरा पार्टी भी या तो दुनिया का कोई भी पार्टी हो सकता है।
हम्म।
देखिए इससे पहले आपको कांग्रेस था, कांग्रेस के बाद बीजेपी, जेएमएम, लेकिन जेएमएम कुछ आदमी को वो अच्छा स्थान पर ले गया है, नहीं
हम्म। हम्म।
सबसे बड़ा चीज़ है रोज़गार।
बोल के हम नहीं बोल रहे हैं ना।
हम्म।
रोज़गार चाहिए।
रोजगार
मिला सं, संतोषजनक रोजगार बीते पांच सालों में?
रोज़गार चाहिए। रोज़गार मिल रहा है कुछ कुछ लेकिन हम लोग रोज़गार के लिए हम नहीं अप्लाई किया अभी तो झारखंड पुलिस में अभी वैकेंसी निकला तो उसमें ऑनलाइन की है। और
तो कुल मिला के ये बातचीत थी। ये झारखंड मुक्ति मोर्चा के स्थानीय नेता हैं, कार्यकर्ता हैं रंजीत किस्कू, और आपने अपना नाम
रंजीत किसको?
सुरेंद्र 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 मुर्मू।
सुरेंद्र मुर्मू, और इन दोनों ने मिलकर जो है ढेर सारी बातें बताई है। आदिवासी कैसे सोचते हैं, सरकार के तौर पर वो किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन को देखने वाले के तौर पर देखते हैं, बीजेपी को लेकर उनकी क्या राय है, स्थानीय पॉलिटिक्स में किस तरह की बातें झारखंड मुक्ति मोर्चा या कांग्रेस या भाजपा को लेकर होती है, इन तमाम बिंदवार विषयों पर जो है इन दोनों आदिवासी भाइयों ने बहुत अच्छे तरीके से बात रखी है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको आदिवासी की जो समझ है, राजनीतिक समझ है, उससे आपको कई इंसाइट मिलेंगे जो शायद आपके लिए सहायक हो। आप देख रहे थे द फोर्थ पिलर, मैं हूं आपके साथ आकाश और कैमरे के पीछे हैं अभिषेक। शुक्रिया।